Hello students, welcome to home study. So आज हम पढ़ने जा रहे हैं chondrichthyes and oestichthyes के बारे में। तो इनको हम डीपली पढ़ेंगे, इनके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे और डायग्रामेटिकली इन्हें डिफ्रेंशिएट भी करेंगे। साथ ही साथ ये हैं बोनी और कार्टिलेजिनस फिश, तो उनके बीच में हम डिफ्रेंशिएट भी करेंगे और हम पता करेंगे कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस होता है। तो शुरू करते हैं फ्रेंड। लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था कॉर्डेट्स के बारे में, कॉर्डेट्स और क्लास साइक्लोस्टोमाटा के बारे में। आज हम क्लास chondrichthyes के बारे में। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले मैं आप लोग की सिंप्लीफिकेशंस के लिए ये बता देती हूँ कि क्लास chondrichthyes जो होती हैं उन्हें हम कार्टिलेजिनस फिश कहते हैं और क्लास oestichthyes जो होती हैं उनको हम बोनी फिशेस कहते हैं। तो दो टाइप की फिशेस हमें मिल जाएंगी, कार्टिलेजिनस फिश और बोनी फिशेस। यानी एंडोस्केलेटन जो होगा वो उनका कार्टिलेज से बना होगा या बोन से बना होगा, ये देखने वाली बात होती है। तो यही इनके बीच में डिफ्रेंशिएशन होता है। फिर भी इनमें बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो उन दोनों को डिफ्रेंशिएट करते हैं, तो उस फैक्ट्स के बारे में हम पढ़ते हैं। हैबिटेट इनका मरीन होता है, बॉडी इनकी स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है और कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन शो करते हैं। ये बहुत ज़रूरी है कि chondrichthyes जो होती हैं ये कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन शो करती हैं। याद कैसे रखेंगे? देखिए कॉन्ड्रिच, देखिए chondrichthyes में भी सी से स्टार्ट हो रहा है और कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन भी, कार्टिलेज भी सी से होता है। तो ये सी सी वाला केस जो है ना, ये याद रखेंगे तो आपको याद रहेगा कि ये कार्टिलेज होती है। और जो दूसरी बची वो बोनी ही होगी। माउथ इनका वेंट्रली लोकेटेड होता है। वेंट्रली लोकेटेड क्या होता है उसका मतलब मैंने पिछले वीडियोस में आपको बताया, फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि इनका मुंह आगे की तरह होता है, यानी फ्रंट साइड में होता है। नोटोकॉर्ड इनमें थ्रू आउट द लाइफ होता है। रेस्पिरेशन गिल स्लिट से करते हैं, लेकिन एक चीज इनमें होती है कि इनमें ऑपरक्यूलम पाया नहीं जाता है। ऑपरक्यूलम क्या होता है? जो हम, जो फिशेस की जो गिल स्लिट्स होती है ना स्टूडेंट्स, उसको कवर करता है, यानी वो ओपन नहीं रहती, उसमें कवर होता है, उसे हम ऑपरक्यूलम कहते हैं, जो कि इनमें पाई नहीं जाती है। तो ये एक बहुत ही डिफ्रेंशिएटिंग फीचर हो गया है। तो दो पॉइंट्स मैंने आपको बताई जो डिफरेंट है, यानी chondrichthyes में तो ये कार्टिलेजिनस एंडोस्केलेटन होते हैं, दूसरा गिल स्लिट्स में ऑपरक्यूलम नहीं होता है। स्किन इनका टफ होता है और उनमें प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं। ये तीसरा डिफरेंशिएटिंग फीचर हो जाएगा कि इनमें प्लेकॉइड स्केल्स प्रेजेंट होते हैं। हालांकि बोनी फिशेस में दूसरा प्रेजेंट होता है जिसे हम साइक्लॉइड स्केल्स कहते हैं, उसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। इनकी स्किन टफ होती है और इनमें प्लेकॉइड स्केल्स होता है। अब आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि स्केल्स क्या होता है, प्लेकॉइड स्केल्स क्या होता है, ये क्या फंडा है, इसको क्लियर करते हैं। देखिए स्केल्स क्या होता है, प्लेट लाइक स्ट्रक्चर होता है जो फिशेस की स्किन पे प्रेजेंट होता है। स्केल क्या होता है, ये प्लेट जैसा स्ट्रक्चर होता है। आपने फिश पे देखा होगा कि इस तरीके की डिजाइनिंग बनी होती है, जो फिश के ऊपर इससे स्केल टाइप की डिजाइनिंग बनी होती है उसे हम स्केल्स कहते हैं। ये फिशेस के स्किन पे होती हैं, अलग-अलग टाइप की होती हैं स्केल्स भी, जैसे प्लेकॉइड स्केल्स हो गया, साइक्लॉइड स्केल्स हो गया। अब उनकी डिजाइनिंग भी डिफरेंट होगी, डिजाइनिंग डिफरेंट होगी तो ऑब्वियसली बात है कि उसका फंक्शन भी डिफरेंट ही होगा। तो क्या डिफरेंट फंक्शन होता है प्लेकॉइड स्केल्स का, उसके बारे में हम पढ़ते हैं। प्लेकॉइड स्केल्स, एक तो ये बहुत ही स्मॉल प्लेट्स लाइक स्ट्रक्चर होता है, दूसरा इनका जो मेन फंक्शन होता है वो होता है प्रोटेक्शन एंड प्रेडेटिंग के लिए, यानी ये प्रेडेटर्स का काम करते हैं और प्रोटेक्शन भी देते हैं फिशेस को। आई होप आपको पता होगा कि प्रेडेटर्स का काम क्या होता है, नहीं पता तो मुझे कमेंट बॉक्स पे जरूर पूछिएगा। टीथ, इनकी जो टीथ होती है वो मॉडिफाइड प्लेकॉइड स्केल्स होती है, यानी प्लेकॉइड स्केल्स ही मॉडिफाई होके इनकी टीथ फॉर्म करते हैं, जो कि बैकवर्डली डायरेक्टेड होती है, यानी पीछे की तरफ होती है डायरेक्शन। किसका? टीथ का। टीथ किस चीज से इनका बना है? Modified form of placoid scales, ये बात याद रखिएगा। तो मैंने फिर भी मोस्टली मैंने अभी तक तीन डिफरेंशिएटिंग फीचर्स बताए बोनी और कार्टिलेजिनस फिशेस में। आगे देखते हैं। पहली बात तो they have a very powerful jaws. एक तो इनमें जॉ होता है। लास्टली हमने साइक्लोस्टोमाटा के बारे में पढ़ा था, उसमें हमने बोला था कि वो जॉलेस फिशेस होती हैं, उनमें जॉ नहीं होता है, मगर इनमें जॉ होता है और वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल भी होता है, यानी वो अपने प्रेडेटर्स को कैच बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से उन्हें किल भी कर सकते हैं। Hence they are predaceous, obvious सी बात हुई। इनमें एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है। अब ये एयर ब्लैडर का काम क्या होता है कि ये कॉन्स्टेंटली स्विम करते हैं ताकि ये सिंक ना हो। एयर ब्लैडर की वजह से ये they swim constantly without sinking, ताकि ये डूब ना जाएं, इसीलिए इनको इसकी जरूरत होती है। हार्ट इनके टू चैम्बर्ड होते हैं, one auricle and one ventricle. Some of them have electric organs. Next जो डिफाइनिंग फीचर आया है वो ये है कि ये इनमें दो बहुत ही डिफरेंशिएटिंग ऑर्गन्स प्रेजेंट होते हैं, electric organ and poison sting. Electric organ electric produce करेगा और पॉइजन स्टिंग से पॉइजन निकलेगा, और उनके जो एग्जाम्पल हैं, इलेक्ट्रिक ऑर्गन का टॉर्पेडो है और पॉइजन स्टिंग का ट्राइगन है। तो ये वाले दोनों एग्जाम्पल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ये डायरेक्ट एमसीक्यूज में नीट के एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सो मेक श्योर कि आप ये याद ही कर लो अभी के अभी, तो आपके लिए अच्छा है। बोर्ड एग्जाम्स में भी कई बार पूछा जाता है, तो उसी को थोड़ा सा एक्सप्लेन करके पूछ लेते हैं, एक दो नंबर का आ जाता है तो वो भी आप याद कर लीजिए। नेक्स्ट है दे आर कोल्ड ब्लडेड, जिन्हें हम पाइकिलोथर्मस कहते हैं, यानी पाइकिलोथर्मस का मतलब होता है कोल्ड ब्लडेड ऑर्गेनिज्म। नेक्स्ट, इनमें इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। दे आर विविपेरस, and direct development they show. Male, in male fins they bear claspers, यानी कि इनमें जो मेल, इनमें जो मेल होते हैं उनके पेल्विक फिन्स में यानी होंगे उनमें क्लैस्पर्स प्रेजेंट होते हैं। इन क्लैस्पर्स का काम होता है फीमेल फिश को कैच करना फॉर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। तो ये एक इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन है, तो इसमें इनमें क्लैस्पर्स होते हैं, ये आप याद रखिएगा। एग्जाम्पल में स्कॉलियोडन जिसे हम डॉगफिश कहते हैं, Pristis sawfish, great white shark, trygon, तो ये एग्जाम्पल्स हो गए इसके। हमारी ncert में दो डायग्राम ही शो किए गए हैं, स्कॉलियोडॉन का और प्रिस्टिस का, सिर्फ ये दोनों डायग्राम शो किए गए हैं। कार्टिलेजिनस और बोनी फिशेस को डिफ्रेंशिएट करने के लिए डायग्राम में मैं आपको शो करती हूँ। ये होती हैं कार्टिलेजिनस फिशेस। देखिए इनमें क्या डिफरेंस नजर आ रहा है आपको। पहली बात तो इनके गिल स्लिट्स ओपन है, ये इनका स्नाउट यानी नॉस्ट्रल और माउथ वाला एरिया हो गया, ये इनकी आई हो गई, ये माउथ हो गया, ये इनका क्लॉका हो गया। इतना इनके पार्ट्स आप देखिए बस। बोनी फिशेस में देख लीजिए इनके जो गिल स्लिट्स हैं वो कवर हैं, इनके गिल स्लिट्स कवर दिख रहा है आपको यहाँ पे, इनके गिल स्लिट्स देखिए ऑपरक्यूलम प्रेजेंट है इनके गिल स्लिट्स में। स्नाउट एरिया है, माउथ है, आई है, साथ ही साथ इनमें थोड़ा सा ब्रेस्ट डेवलपमेंट भी होता है। पेक्टोरल फिन है, कॉडल फिन है और इनमें भी क्लोका होता है। बोनी और कार्टिलेजियस फिश में इतन, जो बॉडी का फीचर होता है उसके अलावा और एक डिफ्रेंशिएटिंग फीचर होता है कि इनकी एक्वेटिक एग्जिस्टेंस में उसी तरीके से इनको चैलेंज भी होता है, यानी इनकी ल-, इनकी जो जीवन होती है वो एक्वेटिक लाइफ में थोड़ी डिफरेंट होती है दोनों की, बोनी और कार्टिलेज वालों में। तो ये बात आप याद रखिएगा। बाकी यहाँ पे मैंने गैस एक्सचेंज ऑफ फिशेस दिखाया है, वैसे ये आपके काम का उतना है नहीं तो मैं आपको ये वाला नहीं कराऊंगी। ये, ये बेसिक फिश एनाटॉमी मैंने आपको शो की है, एक बार ही देख लीजिएगा इसको भी। वही है सारी चीज़ें जो नॉर्मली फिशेस में पाई जानी चाहिए, जैसे कि फिन होना चाहिए, डॉर्सल और, अ, pectoral fins, mouth, nostrils, eye, operculum, gill cover, pelvic fin, scales, anal fin, caudal fin, ये सारी चीज़ें। हालांकि ncert में इतना डिफ्रेंशिएट, इतना डिफाइन नहीं दिया हुआ है, बट फिर भी मैंने आपको बताया। ये थोड़ा सा उसका एनाटॉमी और अच्छे से है शो किया है। रेस्पिरेटरी सिस्टम भी मैंने एक निकाल के रखा था, लेकिन फिलहाल ये भी अभी आपके काम का नहीं है।
ये मैंने यहाँ पे शो किया है जो हमने साइक्लोस्टोमाटा के बारे में पढ़ा था, जॉलेस फिशेस, उनके बारे में है ये। वो इस तरीके से दिखती हैं, देखिए उनमें जॉ नहीं है तो वो किस तरीके से दिख रहे हैं। ये उनका माउथ है, ये देखिए इनका माउथ ऐसा होता है, इनके जॉ नहीं होते। सकिंग इनका नहीं, मैंने बताया था ना कि ये सक करके अपने, अ, जो भी इनके प्रे होते हैं उसको लेते हैं, कैप्चर करते हैं अपने फूड को, तो ये ऐसा न होता है इनका। स्पॉनिंग पढ़ाई थी मैंने लास्ट वीडियो में, उसको भी मैंने एक लाइफ साइकिल करके शो किया है, देख लीजिए किस तरीके से स्पॉनिंग हो रही है। ये देखिए, ये दूसरी जगह मेल और फीमेल जा रहे हैं, वहाँ पे स्पॉनिंग कर रहे हैं एंड then egg produce हो रहा है, देन, uh, उनके यंग वंस प्रोड्यूस हो रहे हैं और वो डाई हो जाएंगे और उनके यंग वंस वापस से वाटर बॉडीज में आ जाएंगे। ये लाइफ साइकिल है उनकी। नेक्स्ट आ जाते हैं हम, हैबिटेट इनका मरीन और फ्रेश वाटर होता है। बॉडी इनकी एंडोस्केलेटन और स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है। माउथ इनका टर्मिनल होता है। देखिए chondrichthyes में माउथ वेंट्रल था, इनका माउथ टर्मिनल है, ये बात आप याद रखिए। There is a difference, four pairs of gills which are covered by an operculum on each side. इनमें ऑपरक्यूलम होता है, ये बोनी होते हैं, इनका माउथ टर्मिनल होता है। स्किन कवर्ड बाय साइक्लोइड और टीनॉइड स्केल्स, ये भी मैंने आपको बताया अभी कि क्या होते हैं दोनों, दोनों के अलग-अलग स्केल्स होते हैं। एयर ब्लैडर इनमें प्रेजेंट होता है। हार्ट इनका टू ही चैम्बर्ड होता है, one auricle and one ventricle. They are cold blooded animals, उसको हम क्या बोलते हैं, पोइकिलोथर्मस। सेक्सेस आर सेपरेट, तो इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। They show external fertilization. Air bladder का मतलब क्या होता है वो मैं आपको बता देती हूँ। एयर ब्लैडर को स्विम ब्लैडर या गैस ब्लैडर भी कहा जाता है। ये एक इंटरनल गैस फील्ड ऑर्गन होता है जो कि फिशेस की बायोन्सी बायो ये एक गैस फील्ड ऑर्गन होता है जो कि फिशेस की बायोन्सी को मेंटेन करता है ताकि वो आराम से स्विम कर सके। That's it. They are oviparous. अच्छा, कार्टिलेजिनस फिश विविपैरस होते हैं एंड ये ओवीपैरस होते हैं। डायरेक्ट डेवलपमेंट इनमें भी शो होता है। एग्जाम्पल्स में इनके मरीन, फ्रेश वाटर और एक्वेरियम तीनों के अलग-अलग एग्जाम्पल्स हैं। मरीन में एक्सोकीटस, हिप्पोकैम्पस है। कॉमन नेम भी प्लीज देखिए, कॉमन नेम हिप्पोकैम्पस का तो बहुत बार पूछते हैं। फ्रेश वाटर में लेबियो, रोहू, कटला कटला एंड मगूर। एक्वेरियम में बेटा, fighting fish and Pterophyllum, angel fish. तो ये एग्जाम्पल जरूर याद कर लीजिएगा। ncert में यही दो डायग्राम दिए हैं हिप्पोकैम्पस का, ये हमारा हिप्पोकैम्पस है जिसको सी हॉर्स कहते हैं, और कटला कटला।
सो आई होप स्टूडेंट्स आज के लिए इतना होगा काफ़ी। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे की बात करेंगे। एम्फीबियंस, एव्स, रेप्टाइल्स, मैमल्स, ये सारे क्लास हम देखेंगे डीपली और उनके बारे में अच्छे से क्लियरली जानेंगे। सो आई होप आपको आज मैंने जो भी क्लियर करवाया वो सब कुछ समझ में आया है। कोई डाउट हो तो तुरंत पूछिएगा मुझसे कमेंट में, या फिर मुझे इंस्टा पे मैसेज भी कर सकते हैं। लिंक सारी प्रोवाइडेड है पिछली वीडियोस की भी और मेरे चैनल की लिंक भी। आई बटन पे जाके पिछली वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा। अगर आपने, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो पिछली वीडियोज़ को जाके एक बार ज़रूर देखिए आप मेरी वीडियोस, आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर होंगी। animalkingdom के ही सीरीज़ में हैं हम लोग काफ़ी दिनों से। सो, मेरे चैनल को Subscribe करना मत भूलिएगा, इस वीडियो को जितना हो सके शेयर ज़रूर कीजिएगा। And thank you, thanks for watching, take care of yourself and happy learning students. Bye bye.